तो प्यारविद्यारत्यों नमस्कार स्वागत पे आप सभी का एकोर नए वीडियो में प्यारविद्यारत्यु आज हम यहाँ से वारसिक परिक्टा कक्चनूमी का आपका विग्यानविसी का पुरा का पुरा कोश्चन पेपर हलसाइद देखने वाले हैं तो इसलिए प्यार विद्यारतियों आप सभी लोगों से अनुरोध है कि आप लोग यहां से इस question paper को पूरा अंतिम समय तक देखकर जरू जाएं ताकि आप सभी को पूरा question paper और इसका solution आपको समझ में आ सकें यहां से आप लोग देख सकते हो कक्चनोंवी वारसिक परिक्चा 2023 का यह विज्ञान विशे का question paper है जिसे कि आज हम पूरा solution के साथ में देखने वाले हैं तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं समझते हैं कि कक्चनोंवी आपका वारसिक परिक्चा का विज्ञान विशे का question paper कि के से पूरा complete कर लेना चाहिए देख सकते हो पैर विज्ञान विशे की पूरा question paper को और इसके solution को तो देखेगा प्यार विज्ञान का question paper आपको परिक्चाव में देखने को मिलने वाला है आप सभी लोग यहां से इसको अच्छे से देख लें और समझ लें पहला question देखते हैं बर्प का गलनांक होता है पहले नमर का question लिखा गया प्यार विज्ञान विज्ञान विज्ञ च्छे समलव 16 के होता है उसके बाद में सोच गबर्प क्या है question नमर का question दिखा गया है इसका उत्तर आप लोगों को लिख लेना है इसका उत्तर आपका आजाएगा विशरण उसके बाद में आगे बढ़ते हैं गर्मियों के दिनों में मटके में रगा जल ठंडा हो जाता है इस परिगटना का कारण है तो देखेगा प्यार विद्यारति चोते नमर का जो कोश्चन दिया गया है इसका उत्तर आप लोगों को लिख लेना है डी नमर का वास्पी करण उसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगले question को देखते हैं तो देखेगा प्यार विद्ध्यर तो इसके बाद में question नमर 5 का उत्तर देखते हैं आमोनियम salpate का सूत्र है तो देखेगा पांच नमर के question का उत्तर का उत्तर क्या जाएगा इसका उत्तर आपको क्या जाएगा प्यार विद्यार तो यहां पर आपको रिक्तिस्तान पूर्थी देखने को मिलने वाली है आप सभी लोग यहां से रिक्तिस्तान पूर्थी को देख लेंगे पहला रिक्तिस्तान देखते हैं न्यूट्रोन की खोज ने की थी किसने की थी तो यहां से आप लोग लिख ले चेड विक ने की थी question number 30 तो देखेगा प्यारे विद्यारत्यू यहां से आप लोग लिख लें hydrogen को छोड़ कर इस जगे से आप लोग लिख लें hydrogen को छोड़ कर neutron सभी परमाणों के नाविक में होता है ये इसका उत्तर आ जाएगा इसके बाद में अगला question देखते हैं कोसिका में हरीत लवग पाया जाता है तो देखेगा प्यारे विद्यारत्यू इसका उत्तर आप लोगों को लिख लेना है बाद अब कोसिका में हरीत लवग पाया जाता है इसके बाद में question नमर पांस को देखते हैं सभी जीवों की कोई ठीक है उसके Бाद में आगे बढ़ते हيं अगले कोसिंग को देखते हैं यह पूचा गया है कोसिंगा इस जगे पे इस जगे पे इसका उत्तर वोजाए उसके बाद में अगला question सरवित रंगोखी परास होती है तो देखेंगा प्यार विद्यारतियों इसका उत्तर क्या आजाएगा तो यहां से आप लोग लिख लें इसका उत्तर होगा 20SJ से और 20,000SJ तक 20,000 और आगे आपको लिखना होगा HJ तक इतनी होती है यह आप लोग ल मिलान को देख लेंगे तो पहले नमर पर जो जोड़ी लिखी है इसका मिलान आप लोग किस से कर लेंगे यह नमर से और इसके बाद में दूसरे नमर पर जो लिखी गई है उसकी जोड़ी का मिलान आप लोग एप नमर से कर लेंगे और इसके बाद में तीसरे नमर पर जो जोड़ी लिखी गई है इसकी जोड़ी का मिलान आपको किसे करना है तो पांचे नमर की जोड़ी का मिलान आप लोग ऐसे कर लें और इसके बाद में चटे नमर की जोड़ी का मिलान आप लोग किसे कर लेंगे बी से उसके बाद में आगे बढ़ते हैं साथवे देखेगा प् आपका C से हो जाएगा इसकी जोड़ी का मिलान इसे कर लें और देखिएगा पूरा जोड़ी मिलान कंप्लिट कर लेंगे और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं यहां पर आप लोग एक सब्दिया एक वाक्यम उत्तर को देख लें पहला कोशन देखते हैं तो देखेगा क्य इसका नाम है पारा यहां से आप लोग नोट कर लें पारा इसी द्रव्य दातुए जो कमरे की ताप पर द्रव्य वस्ता में पाई जाती है उसके बाद में नमक एवं आयोडीन के मिस्टरन को किस वीदी द्वारब प्रतक किया जाता है तो देखेगा प्यारविद्यार्ति इसको कहते हैं सुद्ध पदार्थ एक प्रदार्थ के कणों से बने पदार्थ क्या कहलाते सुद्ध पदार्थ इनको कहा जाता है उसके बाद में अगला कोश्चन देखते हैं क्या लिखा गया है यहां से आप लोग देखेगा इसके बाद में सम्वेक का ऐसा ही मातरक लि किलो ग्राम और इसे बाद में जिए किलो ग्रांम से लिए को स्वि Duty क्या किए जाती है लिएきた के गा मुर्णी को देखते हैं दुख दुद पादन में अपार बद्दी कुख कहते हैं तो कि प्यारे इसको कहते हैं स्वेत करांती यहां से आप लोग नोट कर लें स्वेत करांती इसको कहा जाता है इस प्रकार से आप लोग इसको नोट कर लें और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं आगे की प्रसनों को देख लें आगे इस प्रकार के कोस्टन आपके पेपर में आप से प्रस्नमर 12 को भी देख ले 15 देख लें के फ्रिले πेपर को बताने वाले हैं तक में सबısने के उत्तरा वाल दिया गया है और इसके बाद में यहां पर आपको एक वाकि एक सब्द में उत्तर वाले कोश्चन दिये गए हैं आप सभी लोग यहां से इनको नोट कर लें इस प्रकार से और इसके बाद में प्यार विद्यारति यह लिखा गया आपका प्रस नमर पांच का उत्तर आप यहां से अगले frågor का उत्तर लिखा गया है यहां से अगले और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगला कोस्चन देखते हैं तो यहां से देख लेंगे आप लोग लोग समझतानी की उधारण को नोट कर लेंगे अच्छा से और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगले question को देखते हैं तो देखेगा आगे आपसे question पूचा जाएगा समझतानी का उधारण लिखेए तो यहां से आप लोग समझतानी की उधारण को लिखेए पूरा और नोट कर लें और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगला question ये लिखा है question नमनो जिसमें की लिखा गया है बोर का परमानू मोडल तो यहां से आप लोग बढ़ते हैं तो यहां से आप लोग देख लें परमानू की अपूर मासुक करणो के नाम लिखी है तो यहां से आप लोग इनको देख लें और इसके बाद में आगे देखते हैं ये question लिखा गया है बोदों में सरल उतक जटिल किस प्रकार कम होते हैं तो यहां से भी आप लोग नोट कर ले प्रिरो का सीरसक विवाजवत कहां पाया जाता है तो यहां से आप लोग इसको देख लें और इसके बाद में एक समान्ध व्रति गति के कोछ उदरन तो यहां से आप लोग इसको लिख लें और पूरा नोट कर लें और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगला question ये पाता है देखेगा ये पूरा का पूरा इसका उत्तर लिखा गया है लिख लें आप लोग यहां से और इसके अलावा उसके आगे ये उत्तर लिखा है जड़त्व से आप क्या समझते हैं तो इस प्रस्ण के उत्तर को भी आप लोग लिख लें और इसके बाद में अगला question ये लिखा है बस की छत पर रखे सामान को रस्ची से क्यों बांदा जाता है तो यहां से आप लोग इसको लिख लें और पूरा नोट कर लें और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं आगे की प्रस्णों को देखते हैं तो एक question लिखा गया है किसी वस्तु के गनत्व से क्या एसाई मातरक बताईए तो यहां से आप लोग लिख लें इसको और इसके बाद में अगला question ये लिखा गया है देखेगा आर्किमेटीस के सिद्दान को लिखिए तो यहां से आप लोग आगे बढ़ते हैं अगला question देखते हैं क्या लिखा है पानी की सत्य पर रखा कोई व अच्छे से समझ में आ सके और इसके बाद में आगे बढ़ते हैं लाइसोसोम के कारे लिखिए तो यहां से आप लोग लाइसोसोम के कारे को लिख लें पूरा और नोट कर लीजीगा इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अगला question ये लिखा है गोलमी उपकरण के कारे के कार इसवर्दन बढ़ कर लिए है और उसके बाद में प्रशन दिया है मद उतबा counting सी एक चुण होने यह से आप लोग इसको भी लिए और पुरा का पुरा नोट कर लें आप लोग और उसके बाद में प्रसनेन 20 का उत्तर ये दिया गया है आप लोग यहां से लिए उत्तर लिखा गया है उसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो देखेगा प्यार विद्यारत्यू आगे इस प्रकार से आप सभी को इसकी उत्तर देखने को मिल जाएंगे और अगला question यह लिखा है मोल में परिवर्तन कीजिए तो यहां से आप लोग म देख लेंगे पूरा और नोट कर लें यहां तक का तो देखेगा प्यार विद्यारत्यू अभी तक मैंने आप सभी को पूरा का पूरा question paper उसकी हल साइथ बता दिया है तो आप सभी लोग इसको नोट कर लें और इसी के साथ में प्यार विद्यारत्यू इस वीडियो को यह पर समाप्त करते हैं नमस्कार जेहिन जे भारत